Welcome to our channel Tech Mechanical & Electrical. आज मैं स्टार्ट करने वाला हूँ IGCAR advance exam special model set number 4। इससे पहले मैं मॉडल सेट 3 तक प्रोवाइड किया था, जिसमें मैं 50 क्वेश्चन का सोल्यूशन आप लोगों को देता हूँ और Advanced Test स्पेशल मैं क्लास प्रोवाइड करता हूँ और इसका एक अलग से मैं प्लेलिस्ट भी बना दिया हूँ, जिसमें आपको बहुत सारा previous year question paper देखने को मिल जाता है। अगर आप लोग B A R C, N R B Mysore का previous year question paper देखना चाहते हैं, मेरा चैनल पर अवेलेबल है। अगर एन एफ सी का फिटर, मशीनिस्ट, टर्नर में क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया था, हेवी वाटर बोर्ड में क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया था, एन पी सी एल का Advanced Test का पेपर, तो सभी पेपर आपको एक प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो प्लेलिस्ट का नाम है D A advance test special playlist. तो प्लेलिस्ट का लिंक मैं आज का वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो इसी प्लेलिस्ट का आप लोग ईच एंड एवरी वीडियो देखिए, आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है IGCAR का एग्जाम। तो आज मैं टोटल 50 क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ये जो आप सीरीज मैंने चालू किया था एन एफ एल एग्जाम का टाइम, तो उसमें मैं टोटल 304 क्वेश्चन तक सोल्यूशन आप लोगों को दिया था और जो सीरीज बहुत ज़्यादा हेल्पफुल आप लोगों के लिए होने वाला है आने वाला टेक्निकल एग्जाम के लिए। आप लोग बोल सकते हैं कि एन एफ एल एग्जाम का क्वेश्चन पेपर अलग था, क्वेश्चन कॉमन नहीं आया था। एन एफ एल का एग्जाम पैटर्न ही थोड़ा अलग कर दिया था, इसीलिए क्वेश्चन कॉमन नहीं आया था। लेकिन डी ए ई का जो भी यूनिट होता है, जैसे B R C, H W B, IGCAR, N P C L, N F C, तो सभी का क्वेश्चन पैटर्न सेम है। इसी से अगर आप लोग पढ़ेंगे तो मैं 100% गारंटी के साथ बता सकता हूँ इस सीरीज से आप लोग को बहुत सारा क्वेश्चन कॉमन देखने को मिलेगा। अगर आप लोग 304 तक क्वेश्चन का सोल्यूशन देखना चाहते हैं तो इसका, अ, जो वीडियो मैंने प्रोवाइड किया था एन एफ एल का मॉडल सेट 1, 2 और 3, आप लोग इन क्ला-, तीन क्लास देख लीजिए, आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। तो मैं आज 305 नंबर का क्वेश्चन से डिस्कशन स्टार्ट करने वाला हूं। अभी job update, admit card, result कुछ भी नहीं आ रहा है, इसीलिए मैं कुछ दिन से क्लास प्रोवाइड नहीं कर पा रहा था और कुछ भी क्लास नहीं ले रहा था। तो आज से मैं रेगुलर आप लोग के लिए स्टडी वीडियोस प्रोवाइड करूंगा जैसे मैं पहले प्रोवाइड करता था। इसका बाद मैं चैप्टर वाइज सोल्यूशन भी आप लोग को देते रहूंगा, जैसे power transmission chapter, bearing class अभी मैं प्रोवाइड पक्का आप लोगों के लिए कर दूंगा। पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, question number 305, Morse standard taper is one of the internationally accepted standard taper which is available in numbers from. मतलब मोर्स स्टैंडर्ड टेपर को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड टेपर का हिसाब से माना जाता है। तो मोर्स स्टैंडर्ड टेपर कितने नंबर में अवेलेबल होता है? तो मैक्सिमम स्टूडेंट जानते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा 0 टू 7, क्योंकि मोर्स स्टैंडर्ड टेपर को हम लोग एम टी से लिखते हैं मोर्स टेपर, तो 0 से मोर्स स्टैंडर्ड टेपर 7 तक ये अवेलेबल होता है। ओके, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कभी-कभी पूछे जाता है मोर्स टेपर का अप्रॉक्स एंगल कितना होता है, तो अप्रॉक्स एंगल 3 डिग्री होता है। अगर इसका टेपर पर फुट पूछे जाता है तो तब राइट आंसर हो जाएगा five by eight inch right answer हो जाएगा।
कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है ड्रिल, ड्रिल में जो मोर्स टेपर हम लोग यूज़ करते हैं तो उसका रेंज कितना होता है, तो एम टी वन से एम टी फाइव तक होता है। ओके, और कभी-कभी पूछा जाता है taper shank of twist drill, reamer, lathe centre, तो इसके लिए हम लोग क्या मोर्स टेपर का कितना रेंज यूज़ करते हैं, एम टी जीरो से हम लोग एम टी फोर तक यूज़ करते हैं। ठीक है, next question number three nought six, which taper turning method is used for cutting steep taper. मतलब कौन सा टेपर टर्निंग मेथड का मद-, मदद से हम लोग स्टीप टेपर को काट सकते हैं। स्टीप टेपर मतलब क्या है, बहुत ही कम लेंथ या शॉर्ट लेंथ में हम लोग ज़्यादा डिग्री में एंगल को काट सकते हैं। सोचो इधर से इधर लेंथ टेन मिलीमीटर है और इधर हम लोग एंगल काट दिए कि सिक्सटी डिग्री का हम लोग टेपर काट दिए हैं, तो कम लंबाई में अगर ज़्यादा डिग्री एंगल में हम लोग टेपर करते हैं उसको बोलते हैं स्टीप टेपर। तो कौन सा टेपर टर्निंग मेथड की मदद से हम लोग कर सकते हैं, swivelling the compound rest. Compound rest को स्विवेलिंग करके जो हम लोग टेपर टर्निंग कर, करते हैं तो उसमें होता है। तो इसमें एक्चुअली क्या होता है, एक्चुअली ये जो लेथ सेंटर या बोल सकते हैं लेथ का जो टेल स्टॉक और जो हेड स्टॉक रहता है एक ही एक्सिस में रहता है, लेकिन इसमें क्या होता है टूल को हम लोग थोड़ा सा एंगल में सेट करते हैं। और इसके बारे में थोड़ा सा चीज़ आप लोग को जान लेना चाहिए, इसका एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस आप लोग को जान लेना चाहिए। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं बताऊंगा इस विधि में कंपाउंड स्लाइड को उसके गोल आधार पर घुमाकर सेट किया जाता है। मतलब कंपाउंड स्लाइड का आधार पे क्या रहता है, गोल बेस रहता है, तो गोल बेस को हम लोग घुमा के कंपाउंड स्लाइड को हम लोग सेट करते हैं। गोल आधार पर डिग्री के निशान ग्रेजुएट होता है, जो गोल आधार होता है गोल बेस में डिग्री का ग्रेजुएशन रहता है। ठीक है, तो कंपाउंड स्लाइड को 0 टू 45 डिग्री दाएं और बाएं एक डिग्री की एक्यूरेसी में किसी भी कोण पर सेट किया जा सकता है। मतलब ये जीरो रहता है और इस इधर तक रहता है 45 और इधर तक रहता है 45, मतलब इसको हम लोग दाएं 45 डिग्री और बाएं हम लोग 45 डिग्री का आ, कोई भी एंगल में और इसका एक्यूरेसी 1 डिग्री हो सकता है। तो 1 डिग्री का कोई भी एक्यूरेसी में हम लोग इस एंगल के बीच में कंपाउंड स्लाइड को सेट कर सकते हैं। ठीक है, इसका अगर बात करते हैं, कभी कभी बोलते हैं कि छः डिग्री का टेपर काटना पड़ेगा, तो छः डिग्री का टेपर काटने के लिए कंपाउंड स्लाइड को कितना कोण पर हम लोग को सेट करना पड़ेगा, तो इंक्लूडेड एंगल को 2 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो 3 डिग्री में सेट करना पड़ेगा। ठीक है, इसका सुविधा क्या क्या होता है, एडवांटेजेस होता है, इसमें हम लोग एक्सटर्नल टेपर इंटरनल टेपर कट सकते हैं। और दूसरा होता है small and steep taper can be cut, छोटा टेपर को काट सकते हो, स्टीप टेपर को भी हम लोग काट सकते हैं, मतलब छोटा सा लेंथ में हम लोग ज़्यादा डिग्री एंगल में टेपर को काट सकते हैं। इसका कुछ असुविधा होता है, असुविधा क्या क्या होता है, डिसएडवांटेजेस सबसे पहला होता है इसमें प्रिसीजन टेपर नहीं होता, क्योंकि ऑपरेटर भी इसके लिए बहुत ज़्यादा टायर्ड हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। इसमें हैंड फीड देना पड़ता है, इसमें ऑटोमेटिक फीड हम लोग यूज़ नहीं कर सकते हैं। ऑटोमेटिक फीड जब भी यूज़ नहीं होता तो पोर सरफेस फिनिश आता है, क्योंकि ऑटोमेटिक फीड में क्या होता है, ऑटोमेटिक फीड में फिनिशिंग अच्छा आता है, सरफेस फिनिशिंग अच्छा आता है। तो जब कंपाउंड स्लाइड में हम लोग को हैंड फीड यूज़ करना पड़ता है तो सरफेस फिनिश तो अच्छा नहीं आएगा एज कंपेयर टू अलग अलग जो टेपर टर्निंग मेथड होता है। ओके, तो इसका बारे में मैं बहुत सारा आप लोग को चीज़ बता दिया हूँ क्या क्या होता है। तो क्लास लेने का मतलब ये नहीं है सिर्फ उसी क्वेश्चन को मैं डिस्कस करूंगा, जो इजी क्वेश्चन है उसको मैं तुरंत उसका आंसर बता के चला जाऊंगा और उसके बारे में कुछ डिस्कशन करना होगा तो मैं उसको डिटेल में डिस्कशन कर दूंगा। Okay, next question number 307, Morse taper is used in which one of the following machine component. कौन सा मशीन कंपोनेंट में हम लोग मोर्स टेपर का इस्तेमाल करते हैं? स्पिंडल ऑफ लेथ या स्पिंडल ऑफ ड्रिलिंग मशीन या सैंक ऑफ रिमार। तो आप लोग जानते हैं रिमार का सैंक में भी हम लोग एम्प्टी टेपर देते हैं, लेथ का स्पिंडल में भी हम लोग मोर्स टेपर देते हैं और ड्रिल मशीन का स्पिंडल में भी हम लोग मोर्स टेपर देते हैं। इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा all of this. Next question number 308, for mass production of the taper which one of the following method is used. जब हम लोग मास प्रोडक्शन करते हैं, मास प्रोडक्शन मतलब क्या है, बहु उत्पादन करते हैं। सेम चीज को अगर हम लोग बहुत सारा संख्या में बनाते हैं, सोचो ऐसे एक पार्ट है तो ऐसे एक पार्ट को अगर हम लोग बहुत सारा संख्या में बनाते हैं, सोचो 10,000 पीस हम लोग को बनाना है, तो इसको क्या बोलते हैं, इसको मास प्रोडक्शन बोलते हैं। ठीक है, सेम टू सेम पार्ट हम लोग को बहुत सारा नंबर में बनाना पड़ता है। तो इस मास प्रोडक्शन में टेपर अगर हम लोग को कटना पड़ता है तब कौन सा टेपर टर्निंग मेथड हम लोग यूज करते हैं। तो आप लोग जानते हैं मास प्रोडक्शन में क्या होता है, इसमें हम लोग को प्रोडक्ट को बनाने में कम टाइम लगता है और ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग प्रोडक्ट बना सकते हैं। और इसमें क्या होता है, कम टाइम लगने के लिए अलग हम लोग को टेपर टर्निंग मेथड भी यूज़ करना चाहिए। तो इसके लिए जो स्पेशल टेपर टर्निंग मेथड होता है वो होता है फॉर्म टूल मेथड। ठीक है, तो फॉर्म टूल मेथड हम लोग यूज़ करते हैं मास प्रोडक्शन में टेपर को कटने के लिए। तो सबसे पहले आपको जानना चाहिए फॉर्म टूल किस टाइप का होता है। तो फॉर्म टूल इस टाइप का होता है, मैं ड्राइंग आप लोग को बता बना के आप लोग को बता देता हूँ। इस टाइप का एक टूल होता है, ठीक है। तो इस टाइप का टूल में क्या होता है, इस टाइप का देखने को होता है, इस टाइप का सेम टू सेम मैं जो बना रहा हूँ इस टाइप को देखने को ये होता है। तो ये आप देख सकते हैं इस टाइप का टूल है और ऐसे कैसे ये आगे बढ़ता है, ठीक है। तो आप लोग को सबसे पहले जानना चाहिए a straight form tool which has half the taper angle is set with a taper cutting edge. मतलब ये जो टेपर कटिंग एज आप देख सकते हैं, तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, तो एक स्ट्रेट कटिंग टूल आप देख सकते हैं, इसका टेपर कटिंग एज है। तो जो भी टेपर है, अगर 6 डिग्री टेपर है सोचो, तो उसका आधा आधा हाफ ऑफ इंक्लूडेड एंगल में, मतलब 3 डिग्री में डिग्री में हम लोग के टेप जो टेपर कटिंग है जो उसको हम लोग सेट करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, उसको हम लोग स्ट्रेट फीड देते हैं, मतलब इसको सीधा आगे बढ़ाते हैं, स्ट्रेट ले हम लोग उसको आगे बढ़ाते हैं। तो कितना सरफेस है सोचो, ऐसे जॉब है, ठीक है, तो जॉब का साथ पूरा ये जो कटिंग सरफेस है ये कांटेक्ट में आता है, तो जब भी ये आगे ऐसे बढ़ेगा तो जॉब का साथ ज़्यादा कांटेक्ट में एक कांटेक्ट में आ रहा है, तो जब भी ज़्यादा कांटेक्ट में आएगा उसमें फ्रिक्शन ज़्यादा रहेगा तो कटने के लिए ज़्यादा फोर्स भी लगता है, ठीक है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, फोर्स ज़्यादा लगते हैं और जॉब अगर बहुत लंबा होगा और इसमें अगर कटते करते उतना प्रेशर देके उतना फोर्स देके कटते करते अगर आगे बढ़ेगा तो टूल खराब हो सकता है, बहुत जल्दी जल्दी खराब हो जाएगा। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, जो स्मॉल लेंथ ऑफ टेपर होता है, छोटा सा जो शॉर्ट टेपर होता है या स्मॉल लेंथ ऑफ टेपर होता है, वो सब जगह में मास प्रोडक्शन का टाइम हम लोग यूज़ करते हैं फॉर्म टूल। सब फिर से आप लोग को मैं बता देता हूँ, जब टेपर हम लोग काटते हैं तो लार्ज कॉन्टैक्ट एरिया आप देख सकते हैं जॉब का साथ कॉन्टैक्ट में आ रहा है। ऐसे अगर लंबा जॉब होगा तो कटते कटते बहुत दूर तक जब जाएगा तो टूल फ्रिक्शन का वजह से ख़राब हो सकता है। इसीलिए हम लोग शॉर्ट लेंथ ऑफ टेपर या शॉर्ट टेपर हम लोग कर सकते हैं फॉर्म टूल का मदद से, और ये फॉर्म टूल का हम लोग यूज़ करते हैं मास प्रोडक्शन में, ठीक है। इतना क्लियरिटी का साथ आप लोग को कोई नहीं समझाएगा, आप लोग समझ लेना। बहुत सारा स्टूडेंट को क्या होता है, सिर्फ क्वेश्चन दिखाओ आंसर बताओ, ऐसा यूट्यूब चैनल बहुत आप लोग को देखने को मिलेगा। ऐसा हम करते नहीं है। जब रैपिड फायर क्लास में चलाता हूँ तो क्वेश्चन आंसर डिस्कशन करता हूँ, लेकिन जब डिस्कशन करने का हम लोगों का पास समय है तो जब टाइम है तो हम डिस्कशन करूँगा भाई। जिसको देखना है देखिए, जिसको नहीं देखना वो स्किप कर सकते हैं। कुछ कुछ स्टूडेंट बोलते हैं सर आप क्वेश्चन से ज़्यादा डिस्कशन करते हैं। हाँ डिस्कशन भाई करते हैं, इसलिए बहुत सारा स्टूडेंट को हेल्प भी होता है। ऐसा नहीं कहूँगा क्योंकि इस बार जो बी ए आर सी का रिक्रूटमेंट आया था 45 फीटर का सीट था, उसमें से बहुत सारा स्टूडेंट 20 प्लस स्टूडेंट मैं बता सकता हूँ मेरा चैनल फॉलो करके गया है। और वो सभी स्टूडेंट को मैं जैसे सजेस्ट किया था, जैसे मैं बताया था, सेम टू सेम वैसे फॉलो करके गया था और सभी स्टूडेंट का सिलेक्शन हो गया। मेडिकल का बाद मेरे साथ बातचीत भी हुआ है, ठीक है। तो मैं बता रहा हूँ कॉन्सेप्ट क्लियर करने का कोशिश कीजिए, ऐसे कॉन्सेप्ट आप लोग को कोई क्लियर नहीं करेगा। एमसीक्यू आप लोग को बहुत सारा तो ऐसे भी मिल जाता है। Next question number 309, the major diameter of the taper is 40 millimetre, minor diameter is 30 millimetre, the total length of job is 100 millimetre is tapered, then offset is given by. तो इसमें आपको एक जॉब का बारे में बताया गया है, जॉब का टोटल लेंथ कितना बोला है, टोटल लेंथ बोला है 100 मिलीमीटर और इस 100 मिलीमीटर तक ही टेपर्ड है, ठीक है। ऐसा नहीं कि 100 मिलीमीटर का जॉब है 50 मिलीमीटर तक टेपर्ड है, ऐसा कुछ नहीं है। फुल लेंथ ऑफ टेपर आपको बोल दिया है, total length of the job is 100 millimetre is taper, मतलब टोटल लेंथ तक टेपर है। और इसका स्मॉल डायमीटर 30 बोला है और इसका बिग डायमीटर 40 बोल दिया है। तो जब हम लोग टेल स्टॉक ऑफसेट मेथड का मदद से हम लोग टेपर को काटते हैं तब ऑफसेट कितना होना चाहिए, कितना मिलीमीटर होना पड़ेगा। तो इसके लिए एक फॉर्मूला आता है, आप लोग जानते हैं, major diameter minus small diameter बटा two into length of taper into length of the job, ठीक है। तो इसमें तो आपको मेजर डायमीटर बोल दिया 40 और स्मॉल डायमीटर बोल दिया 30 और आपको बोला है 2 into length of taper. Length of taper तो फुल लेंथ ऑफ टेपर है, तो फुल लेंथ ऑफ टेपर 100 है और ऊपर में क्या बोला था total length of the job तो 100 है, तो 100 100 तो कट जाएगा, तो ऊपर में क्या है 10/2, तो एक्चुअली क्या हो जाएगा 5 मिलीमीटर। तो ऑफसेट हम लोग को 5 मिलीमीटर सेट करना पड़ेगा। समझ में आ गया, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 310, dash and dash shape job turning in form turning, मतलब फॉर्म टर्निंग का मदद से हम लोग किस शेप का जॉब हम लोग टर्निंग कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, convex and concave turning हम लोग कर सकते हैं। जनरली अगर प्लेन टर्निंग का मदद हम लोग क्या करते हैं, कोई भी सिलिंड्रिकल सरफेस को बनाते हैं या फ्लैट सरफेस को बनाते हैं या हम लोग कॉनिकल सरफेस मतलब टेपर्ड सरफेस को बनाते हैं प्लेन टर्निंग का मदद से। लेकिन अगर कोई भी जॉब का ऊपर कॉन्वेक्स या कॉन्केव सरफेस बनाना होता तब हम लोग फॉर्म टर्निंग का इस्तेमाल करते हैं। तो फॉर्म टर्निंग हम लोग तीन मेथड से करते हैं। सबसे पहला मेथड क्या होता है, फॉर्म टूल का मदद से करते हैं, जो मैं अभी आप लोग को बताया हूँ। दूसरा क्रॉस और लॉन्गिट्यूडिनल फीड का मदद से हम लोग करते हैं। ओके, अगर कोई भी कॉन्केव या कॉन्वेक्स सरफेस बनाना है तो क्रॉस स्लाइड और लॉन्गिट्यूडिनल फीड का मदद से हम लोग बना सकते हैं। और तीसरा होता है टेम्पलेट। टेम्पलेट का मदद से हम लोग फॉर्म टर्निंग कर सकते हैं। टेम्पलेट में क्या होता है, जिस शेप का जॉब होता है उसी शेप का हम लोग मतलब उसका ऑपोजिट शेप का हमको एक पीस बनाना, मास्टर पीस बनाना पड़ता है। उसका मदद से हम लोग बाकी कुछ जॉब का ऊपर या जॉब का ऊपर हम लोग सेम टू सेम शेप बना सकते हैं। ठीक है, तो टेम्पलेट जनरली किस मटेरियल से बनता है, माइल्ड स्टील से बनता है। तो फॉर्म टर्निंग का 3 मेथड आप लोग को मैं बता दिया हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रखना। 311 नंबर का क्वेश्चन में पूछा है which part making by form turning of machine. Machine का फॉर्म टर्निंग का मदद से हम लोग कौन सा पार्ट को बना सकते हैं, तो हैंडल हम लोग बना सकते हैं। जनरली बेस, बेड या कैरेज हम लोग नहीं बनाते। हैंडल जो इस टाइप का शेप होता है, तो इस शेप को बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, आप देख सकते हो कॉन्वेक्स या कॉन्केव सरफेस है, तो इस शेप ऑफ जॉब को बनाने के लिए हम लोग यूज करते हैं फॉर्म टर्निंग मेथड। ठीक है, next question number 312 number, form turning done for this purpose. Form turning हम लोग क्यों करते हैं, चार ऑप्शन दिया गया है, अट्रैक्टिव जॉब पाने के लिए, मतलब जॉब का लुक को और भी अच्छा करने के लिए, या बोला है कि फॉर लार्ज मटेरियल कटिंग, ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल को काट करने के लिए, या बेटर फिनिशिंग करने के लिए, या smaller cut on the job, मतलब जॉब के ऊपर स्मॉल कट देने के लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फॉर अट्रैक्टिव जॉब, मतलब जॉब को और भी अट्रैक्टिव या बोल सकते हैं कि और भी अच्छा बनाने के लिए। ठीक है, देखने में और भी अच्छा हो जाए इससे, इसीलिए हम लोग फॉर्म टर्निंग करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 313 नंबर में पूछा गया है which type of metal tool used for mass production of form turning.
मास प्रोडक्शन करते टाइम जब हम लोग फॉर्म टर्निंग करते हैं तो फॉर्म टर्निंग में किस, किस मेटल से बना हुआ टूल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं? आप लोग जानते हैं मास प्रोडक्शन में हम लोग कार्बाइड टिप टूल का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि अगर हम लोग एच एस एस टूल को ज़्यादा बार ग्राइंडिंग करेंगे, क्योंकि मास प्रोडक्शन में बहुत सारा जॉब को हम लोग बनाते हैं, तो जब भी बहुत सारा जॉब को बनाते हैं तो उसमें हाई स्पीड स्टील को बहुत बार ग्राइंडिंग करना पड़ता है। हाई स्पीड स्टील को अगर बहुत बार ग्राइंडिंग करते हैं तो क्या होता है, वो उसका हार्डनेस को, आ, लॉस कर जाता है, तो वो ख़राब हो जाता है टूल। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, कार्बाइड टिप टूल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। कार्बाइड टूल ऐसे भी महंगा होता है, उसका पूरा टूल हम लोग नहीं यूज़ करते, ओनली हम लोग उसको कार्बाइड टिप कर देते हैं, टिप को हम लोग कार्बाइड से बनाते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्बाइड टिप टूल हम लोग यूज़ करते हैं मास प्रोडक्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 314, ये B S W threading tool is to be grounded with an included angle of British standard Whitworth thread. अगर हम लोग को बनाना है इसके लिए हम लोग को कितना डिग्री एंगल उसको बनाना पड़ेगा, मतलब, आ, बी एस डब्ल्यू थ्रेड का एंगल कितना होता है, फि-, 55 डिग्री होता है, आप लोग जानते हैं। तो B S W threading tool जो होगा तो उसका भी एंगल कितना डिग्री एंगल में हम लोग को ग्राइंडिंग करना चाहिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 55 degree. Next question number 315, the nose radius of metric V thread tool is. Metric V thread tool जिसका एंगल 60 डिग्री होता है, इसका फ्रंट पोर्शन क्या होता है, रेडियस टाइप का होता है, तो इसमें कितना रेडियस रहता है, 0.144 इंटू पिच। ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question number 316, the depth of B I S metric thread is. B I S bureau of Indian standard metric thread का डेप्थ कितना होता है, सभी स्टूडेंट जानते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा 0.6134 इंटू पिच। अगर बात करता है international standard organisation I S O thread का डेप्थ कितना होता है, 0.6495 इंटू पिच। अगर बी एस डब्ल्यू थ्रेड का ब्रिटिश स्टैंडर्ड व्हिटवर्थ थ्रेड का बात करता है तब राइट आंसर हो जाएगा 0.6403 इंटू पिच। अगर वार्म थ्रेड का बात करता तो उसका राइट आंसर हो जाएगा 0.6866 इंटू पिच। अगर बोलता बट्रेस थ्रेड तब राइट आंसर हो जाएगा 0.75 इंटू पिच। समझ में आ गया। स्क्वायर थ्रेड का बात करता तब हो जाएगा 0.5 इंटू पिच। ओके, अगर एक्मी थ्रेड का डेप्थ का बात करता तब राइट आंसर हो जाएगा पिच बटा two plus zero point two five millimetre. यह कभी कभी दिया रहता है, ऐसे दिया रहता है 0.5 pitch plus 0.25 millimetre. Okay, क्योंकि आप लोग जानते हैं, आ, पिच बटा टू मतलब ही 0.5 होता है। समझ में आ गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है। Next question number 317, threading tools are checked for accuracy for the 60 degree angle by using a. Threading tool मतलब क्या है, जो टूल यूज करके हम लोग थ्रेड करते हैं तो उसका ए-, एंगल 60 डिग्री है कि नहीं, इस एक्यूरेसी को चेक करने के लिए हम लोग कौन सा गेज का इस्तेमाल करते हैं, सेंटर गेज का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ओके, या कभी-कभी बोलते हैं थ्रेडिंग टूल को लेथ का एक्सिस का साथ टोटली परपेंडिकुलरली उसको सेट करने के लिए हम लोग कौन सा टूल यूज करते हैं? सेंटर गेज राइट आंसर हो जाएगा। Next question number 318, the number of threads per inch can be checked with M. Inch में कितना थ्रेड है उसको चेक करने के लिए हम लोग किस चीज़ का यूज करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्क्रू पिच गेज। ओके, कभी-कभी इसका रेंज से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसका रेंज कितना होता है? पिच का रेंज होता है 0.35 मिलीमीटर से 5.00 मिलीमीटर तक। ठीक है, तो एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम स्टूडेंट के लिए अननोन क्वेश्चन है, आप लोग याद रखना। और स्क्रू पिच गेज का जो एक एक ब्लेड होता है किस मेटल से बनता है? ये बनता है hard and spring steel sheet से बनता है, हार्ड एंड स्प्रिंग स्टील सीट से। Okay, next question number 319, when threading the carriage is moved along the ways by. जब हम लोग थ्रेड करते हैं तब कैरेज किसका साथ मूव होता है, किसका पाथ में वो एक साथ मूव होता है? लीड स्क्रू का साथ वो मूव होता है। तो option number C right answer हो जाएगा। तो थ्रेड करते टाइम हम लोग लीड स्क्रू जिसमें एक्मी थ्रेड रहता है, जिसका एंगल होता है 29 डिग्री, इसको एंगेज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग हम लोग हाफ नट को यूज करते हैं। तो हाफ नट को हम लोग देखिए एंगेज कर देते हैं कैरेज का साथ। तो जब भी एंगेज कर, कर देते हैं तब लीड स्क्रू के साथ कैरेज भी उसका पाथ में मूव होते रहता है। Okay, next question number 320, thread chaser are used for. Thread chaser का इस्तेमाल हम लोग क्यों करते हैं? थ्रेड चेजर का इस्तेमाल हम लोग करते हैं जो थ्रेड का फॉर्म है या शेप है उसको एग्जैक्ट मेंटेनेंस कर, मेंटेनेंस करने के लिए, क्योंकि उसका शेप, शेप कभी-कभी बिगड़ जाता है या कभी-कभी उसको रिपेयर करना पड़ता है। तो उसका एग्जैक्ट फॉर्म को बन ठीक रखने के लिए, मेंटेन करने के लिए हम लोग थ्रेड चेजर का इस्तेमाल करते हैं। थ्रेड चेजर टू टाइप का होता है, एक होता है हैंड चेजर जिसका बारे में मैं अभी बात किया हूँ, और मशीन चेजर का इस्तेमाल करके हम लोग एक्सटर्नल भी थ्रेड को भी काट सकते हैं। ठीक है, तो कुछ कुछ स्टूडेंट बोलते हैं थ्रेड का मदद से हम लोग तो ओनली उसका एग्जैक्ट फॉर्म ऑफ थ्रेड को मेंटेन कर सकते हैं। हाँ, वो हैंड चेजर का होता है, लेकिन मशीन चेजर का मदद से हम लोग थ्रेड भी कर सकते हैं, एक्सटर्नल भी थ्रेड कर सकते हैं। Next question number 321 number, thread chaser are made out of. Thread chaser किस मेटल से बनता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टूल स्टील। ठीक है, तो option number C right answer हो जाएगा। Next question number 322, chasers are use to cut. Chaser का मदद से हम लोग कौन सा थ्रेड कर सकते हैं? अभी जस्ट मैं आप लोग को बता दिया हूँ, इसीलिए मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस करता रहता हूँ। तो एक्सटर्नल भी थ्रेड को हम लोग कर सकते हैं चेजर का मदद से, वो होता है machine chaser. Next question number 323, to cut M twenty four into three millimetre pitch internal thread, the core diameter of the job is. Internal thread काटने के लिए आपको बोला है एम मतलब मेट्रिक, 24 मतलब मेजर डायमीटर, 3 मतलब पिच है। तो इसमें जब इंटरनल थ्रेड कटेंगे तो उसका कोर डायमीटर कितना हो जाएगा वो आपको निकालना पड़ेगा। एक्सटर्नल डायमीटर तो या मेजर डायमीटर तो 24 बोल दिया है, तो कोर डायमीटर कितना हो जाएगा ये निकालना पड़ेगा। जब इंटरनल थ्रेड का बात करता है तब डेप्थ का फॉर्मूला अलग होता है। आप लोग जानते हैं क्या होता है, major diameter minus two into depth हो जाता है। तो डेप्थ हम लोग जनरली लिखते हैं zero point six one three four into pitch, लेकिन इसमें क्या होता है इंटरनल थ्रेड जब बोल देता है तब हो जाता है 24, मतलब major diameter minus two into इधर हो जाएगा zero point five four one two, five four one two into pitch हो जाएगा। ठीक है, तो जब भी इसको आप लोग कैलकुलेशन करेंगे तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ट्वेंटी पॉइंट सेवन सिक्स का आसपास, जो आप लोग बोल सकते हैं कि 21 मिलीमीटर। ठीक है, अगर आप लोग इसको करके चलेंगे तो इसका एग्जैक्ट आंसर नहीं आएगा और भी कम वैल्यू आएगा। तो जब इंटरनल थ्रेड का बात करता है तो ये फॉर्मूला हो जाता है, डेप्थ का फॉर्मूला होता है zero point five one five four one two into pitch. Okay, next question में जब भी आप लोग जाएंगे आप लोग को समझ में आ जाएगा और भी डिटेल्स में। The depth of cut for M twenty four into three millimetre internal thread is, तो डेप्थ ऑफ कट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा zero point five four one two into pitch, pitch इधर थ्री मिलीमीटर बोल दिया है। ऐसे अगर आपको पूछे जाता है कि the depth of thread in Indian standard, या आपको बोलते हैं कि bureau of Indian standard for internal thread, ऐसे अगर आपको मेंशन कर देता तब क्या हो जाएगा, तब आपको लेना पड़ेगा zero point six one three four into pitch. Same to same question है, लेकिन इसमें क्या बोल देता है कि इंडियन स्टैंडर्ड जब बोल देगा स्पेशली तब हम लोग इसको लेके चलेंगे। ठीक है, और जब नहीं बोलेगा तब ये इंटरनल थ्रेड का डेप्थ का फॉर्मूला होता है। Okay, next question number 325, to cut 24 into three millimetre internal acme thread the core diameter of job is. तो सेम टू सेम आपको बोला है इसमें इंटरनल एक्मी थ्रेड कटने के लिए बोला है, तो कोर डायमीटर का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, सेम टू सेम हो जाएगा टू इंटू डेप्थ। डेप्थ का फॉर्मूला क्या होता है जानते हैं आप लोग, पीच बाटा टू, मतलब आप बोल सकते हैं zero point five into pitch हो जाएगा, उसके बाद जीरो पॉइंट टू फाइव millimetre. तो करेंगे तो इसका राइट आंसर twenty point sixty millimetre का आसपास आ जाएगा। तो आप देख सकते हो बहुत सारा नया नया क्वेश्चन आप लोग को इस क्लास में सीखने को मिल रहा है, जो एग्जाम में डिफिकल्ट क्वेश्चन होता है इसमें से आप लोग को बहुत सारा क्वेश्चन कॉमन आ सकता है आने वाला एग्जाम में। The depth of cut for metric square threading tool is, metric square threading tool का जो भी बात करेगा डेप्थ या और भी कुछ विड्थ का बात करेगा तब राइट आंसर है zero point five into pitch. बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसका सेम आंसर होता है। Next question number 327, to cut buttress thread the depth of cut is. Buttress thread को कटने के लिए डेप्थ ऑफ कट कितना होना चाहिए, सभी स्टूडेंट जानते हैं zero point seven five into pitch होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Option number जो बी बोला है एक गलत आंसर है। Okay, और वार्म थ्रेड का अगर बात करता तो वो तो मैं आप लोग को पहले ही बता दिया हूँ। Next question number 328, for cutting Acme thread the tool is grounded to an included angle of. Acme thread को काटने के लिए टूल को कितना डिग्री एंगल में ग्राइंडिंग करना चाहिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 29 डिग्री। ठीक है, क्योंकि उसका एंगल भी 29 डिग्री होता है तो टूल भी इसको सेम टू सेम बनाना पड़ेगा ना। और इसमें क्या बोला है, 47.5 डिग्री राइट आंसर दिया है। एक किस थ्रेड का होता है, बी ए थ्रेड का होता है, ब्रिटिश एसोसिएशन थ्रेड, जो प्रिसिशन इंस्ट्रूमेंट या इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट में हम लोग यूज करते हैं, जिसका डेप्थ का फॉर्मूला होता है 0.61 इंटू पिच। देखो बहुत सारा क्वेश्चन आपको मैं इस क्लास में बताऊंगा, पहले ही बोला था। 329 नंबर का क्वेश्चन में बोला था half nut lever is used for. Half nut lever का हम लोग कब इस्तेमाल करते, कैसे करते, वो तो मैं आप लोग को पहले ही बता दिया हूँ। कैरेज का साथ हम लोग आप जो लीड स्क्रू रहता है उसको हम लोग एंगेज करते हैं, किसका मदद से करते हैं, हम लोग करते हैं हाफ नट का मदद से, हाफ नट लीवर का मदद से। तो कब करते हैं, थ्रेड करते वक्त। ओके, इसका मदद से हम लोग क्या मिलता है, ऑटोमेटिक फीड हमको मिल जाता है। 330 नंबर का क्वेश्चन में बोला था bottom surface joining the two sides of adjacent thread of external thread is. External thread का जो बॉटम सरफेस होता है उसको क्या बोलते हैं, उसको रूट बोलते हैं, और अपर सरफेस को क्या बोलते हैं, क्रेस्ट कहते हैं। Okay, next question number 331, the form of thread used in carpenter vice. Carpenter vice में हम लोग किस टाइप का थ्रेड का इस्तेमाल करते हैं, सॉ टूथ थ्रेड का इस्तेमाल करते हैं, जिसका एंगल होता है थ्री डिग्री और एक एंगल होता है थर्टी डिग्री। ओके, अगर बाट्रेस थ्रेड का बोलते हैं, एक एंगल होता है परपेंडिकुलर, दूसरा होता है 45 degree. Next question number 332, cast iron is used for manufacturing machine bed because. तो ये सभी क्वेश्चन इजी है, तो इसका ज़्यादा डिस्कशन मैं नहीं करूंगा। और भी क्वेश्चन इस क्लास में इंपॉर्टेंट है जो धीरे धीरे मैं आगे बढ़ते जाऊंगा। तो कास्ट आयरन को हम लोग मशीन बेड का मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए यूज करते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कंप्रेसिव स्ट्रेंथ को रेजिस्ट कर सकते हैं। Next question number 333, which one of the following operation can't be perform on a centre lathe. Centre lathe में हम लोग कौन सा ऑपरेशन को कर नहीं सकते, टर्निंग तो हम लोग करते, थ्रेड कटिंग भी करते, आप सभी स्टूडेंट जानते हैं, टेपर टर्निंग भी करते, लेकिन गियर कटिंग हम लोग नहीं कर सकते। गियर कटिंग हम लोग हॉबलिंग मशीन में करते हैं, मिलिंग मशीन में करते हैं, तो अलग अलग और भी मशीन है, गियर कटिंग मशीन के मदद से हम लोग गियर कर सकते हैं। Next question number 334, for carbide tip tool turning on hard material it has dash essential. जब कार्बाइड टिप टूल होता है मास प्रोडक्शन में, वो हार्ड मटेरियल को कट सकता है, इसके लिए कौन सा रेक एंगल चाहिए, नेगेटिव रेक एंगल चाहिए। तो harder material like high carbon steel अगर होगा तो उसको कटने के लिए तो कार्बाइड टिप टूल चाहिए, तो उसमें नेगेटिव रेक एंगल हम लोग यूज करते हैं। नेगेटिव रेक एंगल हम लोग क्यों यूज करते हैं, टूल को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बनाते हैं और इसका लाइफ भी हम लोग इंक्रीज करते हैं। वैसे same to same zero rake angle अगर बात करते हैं जीरो रेक एंगल में भी सेम टू सेम होता है, हम लोग उसका आप, आप बोल सकते हैं कि टूल को स्ट्रॉन्गर करते हैं और उसका लाइफ को और भी लॉन्ग करते हैं। ओके, तो इसका अगर बात करते हैं जैसे, अ, ब्रास होता है, ब्रास का भी कितना क्या होता है, रेक एंगल जीरो डिग्री होता है। ओके, अगर कास्ट आयरन का बात करते हैं तो कास्ट आयरन का कितना होता है, रेक एंगल जीरो डिग्री होता है, क्योंकि हार्ड और ब्रिटल जो भी मटेरियल होता है उसके लिए हम लोग जीरो रेक एंगल का इस्तेमाल करते हैं। और पॉजिटिव रेक एंगल का हम लोग कब यूज करते हैं, जब लो स्ट्रेंथ या आप बोल सकते हैं सॉफ्ट और डक्टाइल मटेरियल होता है उसको कटिंग करने के लिए हम लोग पॉजिटिव रेक एंगल का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 335, इसमें बोला है slot is to be milled in a steel component using a 9 millimetre diameter slot mill rotating at 373 RPM, the cutting speed will be. तो कटिंग स्पीड निकालने का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं, cutting speed is equal to pi D N बटा थाउजेंड। इस फॉर्मूला में अगर आप लोग पुट करते हैं तो इसका राइट आंसर आ जाएगा 10.55 millimetre per minute. Next question number 336, same to same question है, इसमें आपको बोला है आपको निकालना पड़ेगा आरपीएम। तो आरपीएम निकालने का भी सेम टू सेम फॉर्मूला होता है, जस्ट इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो फॉर्मूला है तो इधर आपको सी एस इंटू थाउजेंड करना पड़ेगा बटा पाई डी हो जाएगा N is equal to. Okay, इस फॉर्मूला में अगर आप लोग करेंगे, क्योंकि इसमें कटिंग स्पीड दे दिया 14 मीटर पर मिनट, तो ये पुट करने के बाद आपका राइट आंसर आ जाएगा। 337 नंबर का क्वेश्चन में बोल रहे हैं एक cutter has the diameter of 80 millimetre, if the cutting speed is to be 20 metre per minute the RPM of the spindle should be. Same to same question है, तो जस्ट कभी आरपीएम कभी कटिंग स्पीड निकालने के लिए बोल रहे हैं। 338 नंबर का क्वेश्चन में आपको पूछा है जीरो रेक एंगल टूल में हम लोग क्यों प्रोवाइड करते हैं। तो मैं अभी आप लोग को बता दूं कि टूल लाइफ को इंक्रीज करने के लिए और उसको और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर मजबूत बनाने के लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा to increase the tool life. Okay, next question number 339, which type of metal tool used for mass production of form turning. मतलब किस टाइप का टूल हम लोग यूज करते हैं मास प्रोडक्शन में जब हम लोग फॉर्म टर्निंग करते हैं। पहले आप लोगों को मैं बता दिया हूँ कार्बाइड टिप टूल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। Next question number 340, when cutting tool start his action and cutting force is increased at this position subsequent effect of the tool is. मतलब जब कटिंग टूल इसका कटिंग एक्शन स्टार्ट करता है, जब भी जो वो उसका आगे बढ़ता है तो उसका कटिंग फोर्स और भी बढ़ जाता है। तो क्यों होता है, जब क्लियरेंस एंगल कम होता है तो जॉब का साथ क्या होता है, वो टच में आता है, टच में आने के कारण उसमें फ्रिक्शन होता है, फ्रिक्शन अगर ज़्यादा होता है तो क्या होता है, उसको कटने के लिए ज़्यादा हम लोग को कटिंग फोर्स का ज़रूरत पड़ता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा cutting angle, sorry clearance angle जब कम होता है तब इस टाइप का प्रॉब्लम होता है। 341 नंबर का क्वेश्चन में पूछा है the purpose of rake angle for tool is. Tool में रेक एंगल प्रोवाइड करने का या देने का क्या पर्पस होता है, उद्देश्य क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा right direction for metal chips. जो मेटल चिप्स होता है उसको राइट डायरेक्शन दिखा देता है, चिप्स को इजीली निकालने में वो मदद करता है। ओके, तो ये एक्चुअली इसका काम होता है। कब कभी कभी उसका सरफेस फिनिश भी अच्छा करने के लिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं पॉजिटिव रेक एंगल में ऑलवेज फिनिश अच्छा आता है, नेगेटिव रेक एंगल में क्या होता है, अगर स्पीड कम होता तो फिनिश अच्छा नहीं आता, स्पीड को बढ़ाना पड़ता तभी वो फिनिश अच्छा आता है। तो हाई स्पीड, हाई स्पीड में मतलब ज़्यादा स्पीड में आ, कोई भी रेक एंगल हो तो उसका फिनिश अच्छा ही आता है, लेकिन लो स्पीड में जब हम लोग जीरो रेक एंगल और नेगेटिव रेक एंगल यूज़ करते हैं उसका फिनिश अच्छा नहीं आता। लेकिन पॉजिटिव रेक एंगल को अगर हम लोग लो स्पीड में यूज़ करते हैं, हाई स्पीड में यूज़ करते हैं, तो दोनों में अच्छा फिनिश आता है। तो कभी-कभी हम लोग बोल सकते हैं कि रेक एंगल का ऊपर सरफेस फिनिश भी डिपेंड करता है। तो लेकिन इसका एक्चुअल काम होता है जो मेटल चिप्स होता है उसको राइट डायरेक्शन दिखा देता है कि उसको निकालने का, ठीक है। 342 नंबर का question, the purpose of provide clearance angle for cutting tool is. Cutting tool में क्लियरेंस एंगल देने का क्या होता है, तो एक्चुअली जॉब का साथ जो फ्रिक्शन होता है उसको कम करने के लिए हम लोग देते हैं। Next question number 343, if cutting tool setting upper centre height done what happen. मतलब एक्चुअली इसमें आपको बोला है जो लेथ में हम लोग जब भी ऑपरेशन करते हैं तो सभी ऑपरेशन में उसको सेंटर हाइट में फिक्स करना चाहिए टूल को। तो टूल को अगर हम लोग सेंटर हाइट से क्या होता है उसको अब अबव सेट कर देते हैं, ऊपर में सेट कर देते हैं, तो क्या होता है, तो एक्चुअली सोचो ये इस टाइप का जॉब है तो इसको एक्चुअली इस जगह में सेट करना चाहिए था, लेकिन उसको हम लोग क्या कर दिए, उसको हम लोग इस जगह में सेट किए हैं, ठीक है, मतलब उसका सेंटर हाइट से ऊपर हम लोग सेट कर दिए हैं। तो इसमें क्या प्रॉब्लम होता है, इसका रेक एंगल जो होता है रेक एंगल बढ़ जाता है और जो क्लियरेंस एंगल होता है क्लियरेंस एंगल कम हो जाता है। तो इस आप देख सकते हो ऑप्शन में दिया है increase top rake angle, top rake angle बढ़ जाता है तो टॉप रेक एंगल तो बढ़ता है, राइट आंसर हो जाएगा। अगर ऐसे देता कि डिक्रीज क्लियरेंस एंगल तब वो राइट आंसर हो जाता। Next question number 344, same to same आपको क्वेश्चन पूछा है, अगर ऐसे जॉब है तो जॉब को कटिंग करते टाइम अगर हम लोग उसको सेंटर हाइट के नीचे सेट करते हैं तब क्या प्रॉब्लम आता है, टॉप रेक एंगल कम हो जाता है, डिक्रीज होता है और जो क्लियरेंस एंगल होता है क्लियरेंस एंगल बढ़ जाता है। तो आप देख सकते हैं इसमें राइट आंसर हो जाएगा decrease top rake angle. Next question number 345, if cutting tool is setting is upsetting of centre of job. तो सेम टू सेम आपको क्वेश्चन पूछा गया, जब हम लोग सेंटर का ऊपर फिक्स करते तो डिक्रीज फ्रंट क्लियरेंस एंगल, अभी मैं आपको बता दिया हूँ। सेम टू सेम क्या हो जाएगा, अगर नीचे सेट करते तो फ्रंट क्लियरेंस एंगल बढ़ जाता है। ओके, जिस भी टाइप के क्वेश्चन आता है सभी क्वेश्चन इस पेपर में आप लोग को मैं बता दे रहा हूँ। और भी क्वेश्चन है आप देखिए, zero rake angle give for tool, मतलब टूल में हम लोग जीरो रेक एंगल क्यों देते हैं, उसका टूल लाइफ को इंक्रीज करने के लिए और उसको और भी मजबूत करने के लिए, स्ट्रॉन्गर करने के लिए।
348 नंबर का क्वेश्चन में आपको बोला है कार्बाइड टू टिप टूल हम लोग यूज़ करते हैं हार्ड मेटल को कटने के लिए, इसके लिए हम लोग नेगेटिव रेक एंगल यूज़ करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 349। तो कुछ क्वेश्चन कोइंसाइड कर गया, मतलब एक सेम टू सेम क्वेश्चन है, तो इसीलिए मैं चार पांच क्वेश्चन एक्स्ट्रा आप लोगों को सॉल्व करवा दूंगा। For do not break cutting edge of cutting tool, मतलब कटिंग टूल का कटिंग एज टूटे ना, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग नेगेटिव रेक एंगल प्रोवाइड करते हैं। नेगेटिव रेक एंगल प्रोवाइड करने की वजह से क्या होता है, उसका जो कटिंग एज होता है और भी मजबूत हो जाता है। इसका बारे में मैं पहले ही आप लोग को डिस्कशन कर दिया हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन 350 नंबर का क्वेश्चन में पूछा गया chip breaker in a tool is given. Chip breaker tool में हम लोग क्यों देते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा it breaks the chips into small pieces. जब हम लोग डक्टाइल और सॉफ्ट मटेरियल का टर्निंग करते हैं उसमें क्या चिप्स आते हैं, Continuous chips आता है। ओके, ये Continuous chips क्या होता है, बहुत कर्ली कर्ली लंबा लंबा चिप्स होता है। कर्ली कर्ली या लंबा लंबा चिप्स होने के कारण टूल फेस में क्या होता है, वो अटक जाता है। इसीलिए लंबा लंबा चिप्स को छोटा छोटा पीस में ब्रेक करने के लिए हम लोग चिप, चिप ब्रेकर यूज करते हैं टूल में। ठीक है, next question number 351, step type chip breaker is one. मतलब स्टेप टाइप चिप ब्रेकर क्या होता है, in which step is ground on the face of the tool along the cutting edge. मतलब टूल का कटिंग एज का साथ साथ उसका जो फेस होता है उसमें हम लोग एक स्टेप बना देते हैं, ठीक है, जिसको बोलते हैं स्टेप टाइप चिप ब्रेकर। ठीक है, क्योंकि आप लोग जानते हैं टूल का फेस से वो, आ, चिप्स निकालते हैं और उसमें अगर हम लोग, आ, फेस को अगर अच्छा से आप लोग जानते हैं उसमें क्या होता है, टॉप रेक्टेंगल होता है, तो उसमें अगर हम लोग थोड़ा सा स्टेप बना देते हैं तो वही होता है step type chip breaker. Okay, next question number 352, in following which type of tip for cemented carbide threading tool. Cemented carbide threading tool में किस टाइप का टिप हम लोग लगाते हैं, विथ ब्रेजिंग ऑन टूल। ठीक है, तो उसमें हम लोग ब्रेजिंग कर देते हैं। सीमेंटेड कार्बाइड टिप टूल जो होता है तो उसको हम लोग ब्रेजिंग करके बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 353, इसमें पूछे जा रहा है the tip of cemented carbide threading tool is. Same to same question है, सीमेंटेड कार्बाइड थ्रेडिंग टूल का टिप ब्रेज्ड होता है और tungsten carbide tool are mostly braze type, ये चीज आपको याद रखना पड़ेगा। 354 नंबर का क्वेश्चन में पूछा जा रहा है the cutting speed for aluminium with H S S tool is. H S S tool का मदद से जब हम लोग एल्यूमिनियम को करते हैं उसका स्पीड कितना होता है, 70 से 100 मीटर पर मिनट अप्रॉक्स होता है। तो option number C right answer हो जाएगा। 355 नंबर का क्वेश्चन में पूछा जा रहा है जब हम लोग हाई स्पीड स्टील टूल का द्वारा ब्रास को करते हैं तो कटिंग स्पीड कितना होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा approx 70 metre per minute. Okay, next question number 356, the distance which the cutting edge of the tool passes over the material in a minute while machining is known as. जब हम लोग मशीनिंग करते हैं तो टूल का कटिंग एज एक मिनट में मटेरियल का अंदर जितना डिस्टेंस कवर करके अंदर चले जाते हैं उसको क्या बोलते हैं, उसको कटिंग स्पीड कहते हैं। इसका यूनिट क्या होता है, मीटर पर मिनट होता है। Next question number 357, by using coolants on workpiece we can choose. जब हम लोग वर्कपीस में कटिंग करते टाइम कूलेंट यूज करते हैं तो उसमें हमको क्या कर, क्या हम लोग को मिलता है, उसमें हाई कटिंग स्पीड हम लोग को मिलता है। ओके, नहीं तो हाई कटिंग स्पीड अगर ज़्यादा कर, मतलब करते हैं तो उसके लिए ज़्यादा गर्म हो जाएगा, ज़्यादा गर्म होगा तो टूल खराब हो जाएगा। तो जब भी हम लोग कूलेंट यूज़ करेंगे टूल ठंडा रहेगा, जॉब ठंडा रहेगा, तो कटिंग स्पीड भी हम लोग बढ़ा सकते हैं। Next question number 358, what is breakdown maintenance? Same to same question BARC Mysuru में पूछा गया था, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा repair work carried only when machine breakdown. जब मशीन ब्रेकडाउन होता है तब हम लोग जो रिपेयरिंग वर्क करते हैं उसको ब्रेकडाउन मेंटेनेंस बोलते हैं। मतलब ब्रेकडाउन होने के बाद जो हम लोग मेंटेनेंस करते हैं उसको बोलते हैं ब्रेकडाउन मेंटेनेंस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 359 नंबर का, extreme pressure additive EPA is mixed with cutting fluid. जब ईपीए कटिंग फ्लूइड का मिक्स कर साथ मिक्स करते हैं तब क्या इंप्रूव होता है, उसका लुब्रिकेशन पावर इंप्रूव होता है। तो ईपीएफ का फुल फॉर्म एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, extreme pressure additive. Okay, next and last question आज का क्लास का, the main purpose of using a lubricant in machine tool is. Machine tool में लुब्रिकेंट यूज करने का क्या पर्पस होता है, जो मेकिंग, मेकिंग नहीं मेटिंग पार्ट्स होता है, दो पार्ट मैच करता है तो उधर मैच करने के बाद जैसे क्या होता है, कटिंग टूल और वर्कपीस मैच करने के बाद जैसे फ्रिक्शन होता है तो फ्रिक्शन को कम करने के लिए हम लोग लुब्रिकेंट का यूज करते हैं। तो इधर मशीन टूल में पूछा है, एक्चुअली आ, मैं गलत बता दिया हूँ। मशीन टूल में मतलब क्या होता है, मशीन का जो अलग-अलग पार्ट है उसमें जो दो मेटिंग पार्ट होता है, दो आ, ऐसे पास में रह, रहता हुआ दो पार्ट है, तो उसका बीच में अगर हम लोग लुब्रिकेंट यूज़ करते हैं तो क्या होता है, वो फ्रिक्शन कम होता है और मशीन का जो लॉन्जिविटी है और भी बढ़ जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है minimise the friction between the mating parts, mating होगा। ओके, तो ये था आज के लिए टोटल क्वेश्चन। वीडियो शायद आप सभी के लिए हेल्पफुल है, बहुत सारा क्वेश्चन आपको अनकॉमन देखने को मिला, जो आप लोग को नया नया क्वेश्चन सीखने को मिला है। तो ऐसे ही मैं क्लास प्रोवाइड करता रहूँगा अगर आप लोग का तरफ से अच्छा खासा सपोर्ट आए तो। तो क्लास कैसे लगा एटलीस्ट आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं कोशिश करके आप लोग के लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास प्रोवाइड करने का कोशिश करता हूँ। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye.